Congress पार्टी के अकाउंट्स पर तालाबंदी हो गई है। Congress पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए हैं। हमारे देश में लोकतंत्र पर तालाबंदी हो गई है और ये Congress पार्टी के अकाउंट्स फ्रीज नहीं हुए हैं, हमारे देश में डेमोक्रेसी फ्रीज हुई है।
एक बहुत ही बेबुनियाद आरोप लगाया गया है कि उनका जो अकाउंट फ्रीज किया गया है वो bjp के दबाव में किया गया है। इसकी हम पूरी भर्त्सना करते हैं। ये झूठा आरोप है। The BJP has nothing to do with it at all. It was a routine income tax process.
नमस्कार, News 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशुतोष तिवारी, मेरे साथ है Sukesh Ranjan और आप News 24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं। 24 Ki Race Batayenge Sukesh. आज Congress ने सुबह सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की झलक आपने भी सुनी, Ajay Maken को आपने भी सुना और उन्होंने बताया कि आज Congress के 4 बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया, एक Youth Congress के बैंक अकाउंट को भी फ्रीज कर दिया गया। अब ये जो अकाउंट फ्रीज किया गया वो इनकम टैक्स द्वारा फ्रीज किया गया। जो Congress ने बताया, जो Ajay Maken ने बताया, उन्होंने बताया कि 2018-19 में उन्होंने जो रिटर्न फाइल की थी उसमें देरी हो गई थी, इसका हवाला दिया गया है। इसके अलावा चौदह लाख चालीस हजार रुपए उस वक्त चुनाव के टाइम में कैश का इस्तेमाल किया गया था, एमपी एमएलएस ने उनका, उनके एमपी एमएलएस ने कंट्रीब्यूट किया गया था, उसका हवाला देते हुए इस अकाउंट को फ्रीज किया गया है और Congress के ऊपर 210 करोड़ रुपए की पेनल्टी लगाई गई है। अब इसके बाद से Congress सरकार bjp सरकार पे हमलावर है, बोल रही है कि ये अकाउंट पे फ्रीज नहीं लगा है, ये डेमोक्रेसी पे फ्रीज लगा है। लगातार हमला बोला जा रहा है और टाइमिंग भी बहुत सस्पेक्ट बताई जा रही है सर इसकी, क्योंकि लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, लगभग एक महीना टाइम बचा हुआ है, जब सभी पार्टियों को काम करना है। कल सुप्रीम कोर्ट से फैसला है कि bond system, electoral bond system को खत्म कर दीजिए। इस बीच में Congress के ऊपर ये एक्शन कई सवाल खड़े करता है।
देखिए, चुनाव में पैसे का इस्तेमाल होता है
जी।
और पहले उस पैसे का इस्तेमाल कैसे हो रहा है, वो ट्रांसपेरेंट है कि नहीं, लोगों को, पार्टियों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रहा है कि नहीं, इसको लेकर एक बहस छिड़ गई थी सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद जो कल आया,
जी।
उस पर बाद में जाएंगे विस्तार में। लेकिन आज जो Congress पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने ये कहा, उनका आरोप था कि हमारे बैंक अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए। आपने ठीक कहा, उन्होंने कहा डेमोक्रेसी फ्रीज कर दी गई है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के एक घंटे बाद ही दोबारा एक ट्वीट आता है, उनके लोग ट्रिब्यूनल में जाते हैं और ये कहा जाता है कि 115 करोड़ आप अपने बैंक अकाउंट में
जाते हैं। हम्म। रखिए और
छोड़ सकते हैं, छो, छोड़ना पड़ेगा आपको, बाकी आप खर्च कर सकते हैं, क्योंकि Congress पार्टी ने यह कहा था कि उसके पास लोगों को सैलरी देने के लिए पैसे नहीं है, बिजली का बिल भरने के लिए पैसा नहीं है। और ये तब पता लगा उन्हें जब उनका कहना है कि जो चेक उन्होंने इशू किए थे वो चेक्स जब ऑनर नहीं किए जा रहे थे तो उनके कान खड़े हुए कि ऐसा क्यों हो रहा है।
जी।
फिर पता लगा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो दो चीजों से, दो इशू थे जिनकी वजह से ये कार्रवाई हुई है। देखिए 18-19 का वाकया है ये, उन्होंने बताया 2018-19 का वाकया है, चार साल बीत चुके हैं, हम किसी भी वक्त चुनाव में कूद सकते हैं, इलेक्शन कमीशन के घोषणे, घोषणा का इंतजार है, हम ऑलरेडी चुनावी मोड में तो हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
और ऐसे समय में कहा जाता है कि पिछला 2018-19 के वक्त दो चीजें हुई थी, एक कि 40-45 दिन Congress का ऐसा कहना है कि हमने जो रिटर्न फाइल किया वो 40-45 दिन देर से किया था, और दूसरा जो इश्यू है वो कि ग्यारह लाख उनचास हजार रुपए आप 2000 से ज्यादा रुपए कैश में नहीं ले सकते।
हम्म। जी। हम्म।
जो चुनावी व्यवस्था को, चुनावी फंडिंग को कैसे उसमें ट्रांसपेरेंसी आए, इसके लिए जो नया कानून लाया गया 17 के बाद,
हम्म।
17 में, तो उसमें था कि 2000 से ज्यादा आप कैश नहीं ले सकते हैं।
नहीं, नहीं यूज, ठीक है।
इनकम टैक्स का कहना था कि ग्यारह लाख उनचास हजार रुपए जो आए हैं वो कैश में आए हैं। Congress ने कहा कि ये हमारे जो एमपीज हैं, एमएलएज हैं, मेरे ख्याल से 23 एमपीज एमएलएज ने अपनी सैलरी डोनेट की थी और साथ में अपना पैन जो है वो दिया था, तो ये it shouldn't be construed as donations.
हम्म।
उन्होंने अपनी सैलरी जो उनके एमएलए हैं, एमपी हैं, उन्होंने पैसा हमें दिया था और पैन जो है वो दिया था साथ में।
दी थी, वो भी साथ में दिया था।
चलिए, ये लीगल लड़ाई है, इसका विवेक तनखा ट्रिब्यूनल में पेश हो रहे हैं, साथ वेडनेसडे को डेट लगाई गई है। जब तक इन्वेस्टिगेशन पेंडिंग है 115 करोड़ रुपए
खाते में रहने चाहिए।
खाते में रहने चाहिए, ऐसा इनकम टैक्स ने कहा है। अब कुछ चीजें जानना जरूरी है। अब Congress और bjp दो प्रमुख पार्टियां हैं, नेशनल पार्टियां हैं जिनके बीच मुकाबला होता है।
जी।
बाकी अलग-अलग पार्टियां हैं, रीजनल पार्टियां हैं, कुछ बड़ी पार्टियां भी हैं, लेकिन इस देश में आज की तारीख में ये लाल कृष्ण आडवाणी कहा करते थे कि bjp की सबसे बड़ी उपलब्धि यह है कि उन्होंने, उस पार्टी ने इस देश की पॉलिटी को बाइपोलर पॉलिटी में तब्दील कर दिया।
हम्म।
पहले एक नेशनल पार्टी जानी जाती थी, वो Congress पार्टी थी। bjp, मैं बार-बार कहता हूं, वो काउ बेल्ट की पार्टी समझी जाती थी, लेकिन राम मंदिर आंदोलन के बाद इसका जो विस्तार हुआ और आज की तारीख में जो चरम पे है, तो अब, अब कह सकते हैं बाइपोलर पॉलिटी। और कई बार तो आप ये कहेंगे कि अब भी बाइपोलर नहीं है, यूनिपोलर ही हो गया, क्योंकि it's heavily tilted towards BJP.
BJP.
आज की तारीख में Congress के फुटप्रिंट्स कम होते जा रहे हैं। लेकिन दो प्रमुख पार्टियां हैं, नेशनल पार्टी है, एक जो अपोजिशन की सबसे बड़ी पार्टी है, वो उसके पास कितना पैसा है, तो यहां बता देता हूं, जो लोग नहीं जानते होंगे उनका जानना जरूरी है।
जी।
मार्च 2023 तक, ये, ये जानते हुए आपको आ, बता रहा हूं या ये, ये आपको जानना चाहिए कि चुनाव में पैसे का इस्तेमाल होता है, कुछ पैसा जायज होता है, कुछ नाजायज होता है।
जी।
इस नाजायज को रोकने के लिए बहुत बहुत दिन से कोशिश चल रही है, कम से कम कागजों पे दिख रहा है कि कोशिश चल रही है। कितने गंभीर पॉलिटिकल पार्टी है इसमें, कितना वो ट्रांसपेरेंट बनना चाहते हैं, ये तो खैर डिबेट का इशू है।
हम्म।
लेकिन अभी आपको बता दें कि मार्च 2023 तक का डेटा जो मैंने खंगाला, इसमें Congress पार्टी, Congress पार्टी के अकाउंट में गेस करिए कितना होगा। ये पैसा आपको बड़ा लग सकता है, लेकिन नेशनल पार्टी है और पूरे देश में चुनाव लड़ती है, तो उसके पास कितना होना चाहिए, कितना होगा।
नेश-, नेशनल पार्टी है तो
एक सौ बासठ करोड़ रुपए उसके अकाउंट में Congress पार्टी के मार्च 2023 तक।
मार्च दो हज़ार तेईस तक, ठीक।
आखिरी जो फिगर मैं देख पाया वो मार्च 2023 तक था। bjp, अब you can take a wild guess, आप, आप बता सकते हैं आशुतोष कितना पैसा होगा bjp के अकाउंट में?
हजार करोड़ से ऊपर,
bjp के अकाउंट में मैं एग्जैक्टली आपको बता देता हूं, 5425 करोड़।
मतलब जो मैंने गेस किया उसके पांच गुना,
अब एक पॉलिटिकल पार्टी Congress है जिसके अकाउंट में एक सौ बासठ करोड़ है, एक bjp है जिसके अकाउंट में पांच हजार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए है।
पांच हजार है,
इन दोनों पार्टियों को आमने सामने करीब 250 से 300 सीटों पर चुनाव लड़ना है।
लड़ना है।
और इलेक्शन कमीशन से लेकर तमाम जो ऐसी एजेंसीज हैं, सुप्रीम कोर्ट भी इस तरफ इशारा कर रहा है, उस पर बाद में जाता हूं कि क्या सबसे ज्यादा जरूरी है। वो जरूरी है लेवल playing field. अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक सौ बासठ करोड़, मैं फिर से बता दूं 162 करोड़ और 5425 करोड़।
चार सौ पच्चीस करोड़।
अब ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, इसीलिए बार-बार सवाल उठता है कि क्या जिस Congress के बारे में कहा जा रहा है और जिस Congress ने ये कंप्लेन किया है कि भाई इस तरीके से हमला कि आप कि हमारे पास सैलरी देने के लिए पैसे नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी बिल भरने के लिए पैसे नहीं है, bjp का बयान है, bjp के वरिष्ठ नेता लॉ मिनिस्टर भी रहे हैं रविशंकर प्रसाद, उन्होंने कहा कि Congress सब करना जानती है, सिर्फ समय पे इनकम टैक्स के जो की जो फॉर्मेलिटीज है वो करना नहीं जानती, भ्रष्टाचार करना तो जानती है।
सैलरी देने के लिए पैसे, इलेक्ट्रिसिटी बिल देने करना नहीं जानते।
तो ये इनकम टैक्स जो ये सरकार पे आरोप है वो बिल्कुल गलत है। ये इनकम टैक्स का अपना एक प्रोसीजर है जिसके तहत वो पूछताछ कर रहे हैं, इसका हमारी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, वो इंडिपेंडेंट एजेंसी है। तो ये जो इंडिपेंडेंट एजेंसी है, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो ईडी हो, चाहे वो आज की तारीख में इस केस में इनकम टैक्स हो, तो टाइमिंग पे बहुत बड़ा सवाल उठता है कि आखिर ऐस, ऐसी क्या इंडिपेंडेंस है जिसमें जब आप चुनाव में जाने वाले हैं उसी वक्त उसी वक्त आपको पांच साल पुराना, they are well within their rights, वो कर सकते हैं, वो पूछ सकते हैं, और Congress पार्टी ने अगर गड़बड़ की है उनको जवाब देना चाहिए।
इन इनकम टैक्स। हम्म। तभी आपको याद आया। hmm.
लेकिन मैं बार-बार कहता हूं ईडी के केस में भी और इस केस में भी कि टाइमिंग सस्पेक्ट हो जाता है कि ऐसा क्यों है कि जब आप चुनाव के मुहाने पे हैं, आप किसी वक्त प्लंज ले सकते हैं, तो आपको उसी वक्त इनकम टैक्स का नोटिस मिलता है, आपके पैसे फ्रीज किए जाते हैं और आप, आप, आप इस तरीके से आपको लगता है कि शायद हमें आगे बढ़ने से रोका जा रहा है, हमारा, हमारी जो मूलभूत जरूरतें हैं चुनाव के वक्त वो भी पूरी नहीं होती।
हम्म। सर, जो आपने नंबर्स बताए, Congress एक सौ बासठ करोड़, bjp लगभग साढ़े पांच हजार करोड़, ये दस गुना, बीस गुना भी नहीं, तीस गुना भी नहीं, चालीस गुना के आसपास लगभग, इतनी मतलब इतना ज्यादा डिफरेंस, ये सीधे तौर पे आप, आप रैलीज को कंपैरिजन कीजिए, प्रधानमंत्री मोदी के रोड शोज को कंपेयर, कंपेयर कीजिए Congress से, आपको खुद ही ग्लोरीफाइंग दिखेगा, वो चमक वो धमक। आपको नहीं लगता सर कि ये कैसे भी फेयर इलेक्शन नहीं होगा? क्योंकि हम सब जानते हैं कि सर ग्राउंड जितना इलेक्शन कमीशन बोलता है पैसे खर्च करने के लिए, उससे कहीं ज्यादा इलेक्शंस में खर्च किए जाते हैं।
देखिए,
हालांकि ये अंदर की बात है, लेकिन ऐसा होता है, तो ये भी चुनाव में ऐसा होगा ही।
ये बार-बार कहा जा रहा है इस बात को कि और कहा जाता रहा है पहले से कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। चुनाव में खर्चे का हिसाब किताब तो अलग है, लेकिन दो पार्टियां या चार पार्टियां या जितने भी लोग लड़ते हैं, और इसीलिए एक व्यवस्था रखी गई है कि असेंबली के चुनाव में आप कितना खर्च कर सकते हैं, आप पार्लियामेंट के चुनाव में कितना खर्च कर सकते हैं।
हम्म। कितना खर्च कर सकते
और चाहे वो कैंडिडेट हो, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो, सबको इलेक्शन कमीशन को बताना पड़ता है कि आपने इन चुनावों में कितने पैसे खर्च किए, आपको कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज ये बताना पड़ता है। लेकिन जो आप बताते हैं उससे ज्यादा आप छिपाते हैं, क्योंकि आपको मालूम है कि ये फेयर नहीं है।
जी।
जो बताया गया है वो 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 ये ये इलेक्शन एक फेयर गेम है ही नहीं।
वो फिर
एडीआर बहुत दिन से इस पे काम कर रहा है, और आप जब उनके लोगों से बात करेंगे तो वो चाहे वो क्रिमिनलाइजेशन इन politics हो, चाहे politics में फाइनेंस का इन्वॉल्व होना हो, और इसीलिए जो चुनावी चंदे का इशू है, जिसपे पांच जजों की बेंच ने सबने ये बात कही, जो कानून सरकार लेकर आई थी 2017 में, उस उसको कहा कि असंवैधानिक है।
हम्म।
ये बहुत दिनों से चर्चा थी कि आखिर इलेक्ट्रल बॉन्ड किसके पक्ष में कितना जा रहा है, कौन दे रहा है, कौन ये उस, उसके बदले कोई फेवर ले रहा है। कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि ये आरटीआई जो है, राइट टू इंफॉर्मेशन,
तेरह हम्म।
जानने का जो आपका अधिकार है, मौलिक अधिकार, उसके भी खिलाफ है। आप वोटर है उसको इस बात से महरूम नहीं कर सकते, वो अनभिज्ञ नहीं रह सकता कि किसने किस पार्टी को कितना चंदा दिया है, ये उसका राइट है, और इसके आधार पे वो तय करेगा कि भाई ये ये जो पार्टी हमारे पास आई है, इसको इस पार्टी ने, इस इस business हाउस ने इतना चंदा दिया है, आखिर क्यों दिया होगा, उसके दिमाग में ये कौन देना चाहिए।
हम्म। ये किसके लिए? हम्म। business में हम्म।
अब उस पे एक, हालांकि कल इसको बहुत डिटेल से लोगों ने बताया है, लेकिन मैं एक सिर्फ ये बता दूं कि जो सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाया है चुनावी चंदे को लेकर, इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर, इलेक्ट्रल बॉन्ड को लेकर, छह साल हुए हैं।
हम जी। इलेक्ट्रल बॉन्ड जी।
इन छह सालों में, मैं हर साल का नहीं बताता हूं, छह सालों में कि, किस पार्टी को कितना इलेक्ट्रल बॉन्ड के जरिए चंदा गया है।
गया चंदा गया
अब ये मैं कह रहा हूं 2017 से 2023,
तेईस तक।
bjp से ही शुरू करते हैं। bjp
छह हजार पाँच सौ छियासठ।
6566 करोड़। जो Congress है वो डिस्टेंट सेकंड है 1123 करोड़। उसके बाद आती है टीएमसी। टीएमसी एक रीजनल पार्टी है, उसको एक हजार तिरानवे करोड़। मतलब BJP, Congress और टीएमसी करीब करीब बराबर है, जबकि एक रीजनल पार्टी है, एक नेशनल पार्टी है, जिसकी हाल तक कई प्रदेशों में सरकार थी, दो प्रदेशों में अभी सरकार चली गई,
हम्म। जी। हम्म। लेकिन फिर भी हजार करोड़ से ऊपर है।
हजार करोड़ से ऊपर और बहुत कम का डिफरेंस टीएमसी और Congress में भी।
Congress में है।
उसके बाद बीजेडी में प्रोमिनेंट पार्टी का लिख देता हूं 774 करोड़। डीएमके साउथ जो है पैसे का बहुत बड़ा, पैसा खर्च भी बहुत होता है, पैसा है भी बहुत, 617 करोड़।
छह सौ सत्रह करोड़
बीआरएस 300, अब ये सत्ता से बाहर हो गए हैं, 384 करोड़। वाईएसआर सीपी, ये सब साउथ की पार्टियां हैं, 382 करोड़। ये, ये इलेक्ट्रल बॉन्ड के थ्रू आपको जो चंदा मिला है
चंदा दिया गया,
उसकी एक फिगर है। अब 6566 करोड़ और 1123 करोड़, इसमें जमीन आसमान का फर्क है,
साफ साफ दिखता है।
इसीलिए ये कंसर्न जताया गया। इस पे अभी, अब तो खैर ये बंद कर दिया गया है फिलहाल।
लेकिन तेरह तारीख को कोर्ट ने बोला है कि आप बताइए।
हाँ सुन, आप इलेक्शन कमीशन को कहा वेबसाइट पे डालिए, आपको बताना पड़ेगा कि अमुक ऑर्गेनाइजेशन ने, इंडस्ट्रियल हाउस ने, business हाउस ने इस पार्टी को इतना चंदा दिया।
हम्म।
13 तारीख को बताने के लिए बोला है मेरे ख्याल से, 13 मार्च को, तो अब बताना पड़ेगा।
तेरह मार्च। हम्म।
लेकिन ये दोनों चीजें आपस में जुड़ती हैं
जी।
क्योंकि ये सब चुनावी चंदे का मसला है। एक चंदे से जो पैसा आया उसका सही इस्तेमाल, तो एक विक्टिम कार्ड खेलने के लिए जो विपक्ष है और खासतौर पे जो Congress है उसको एक मौका दे दिया इस टाइमिंग ने कि एक तो चंदे में भी जो हाल है वो आप सबके सामने है, और ये सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि असंवैधानिक है, हम बहुत दिन से कह रहे थे।
हम्म। आपके साथ
अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया, 5 जजों की बेंच ने कह दिया, यूनानिमस तरीके से कह दिया। और दूसरा, जो पैसा है वो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि इनकी एजेंसी इनकम टैक्स यहां पिक्चर में आ जाती है।
रोक लगा दी, फ्रीज कर दिया अकाउंट।
तो ये एक विक्टिम कार्ड जिसको कहते हैं, विक्टिम कार्ड खेलने का एक मौका Congress पार्टी के पास है, और वो इसलिए ये बता रही है कि
जी।
जो सत्ता में बैठा दल है वो मसल देना चाहता है। इसीलिए खड़गे साहब कह रहे हैं कि मैं कहता हूं और इसलिए कहता हूं कि मोदी आ गया तो अगला चुनाव नहीं होगा। तो कुल मिलाकर ये एक ऐसा इशू है जो हम सबका ध्यान अट्रैक्ट करता है।
बिल्कुल।
Congress ने गलती की,
हम्म।
pull them for that, but जिस वक्त आपने ये किया है और जिस, जिस जितना पैसा उनके अकाउंट में है और जितना पैसा bjp के अकाउंट में है, एक, एक, एक बड़ी डिस्पैरिटी दिखती है।
जब बहुत बड़ा डिफरेंस
ये बात सही है कि जो सत्ता में होता है, Congress पार्टी जब सत्ता में रही होगी चंदा उसको ज्यादा मिलता रहा होगा, bjp को कम मिलता था उस वक्त, कम मिलता रहा होगा, मैंने वो आंकड़ा देखा नहीं है, वो खंगालना पड़ेगा थोड़ा। सत्ता में जो पार्टी होती है वो किसी भी business हाउस के बड़े जो धनाढ्य लोग हैं उनकी पहली पसंद हो जाती है।
होती है,
लेकिन इतना बड़ा जो गैप है वो उस तरफ इशारा करता है कि हमारे इलेक्शन प्रोसेस जो है उसको बहुत बहुत अंदर तक ठीक किए जाने की जरूरत है, ताकि लोगों को, लोगों कह रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी को एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिले। फ्री और फेयर इलेक्शन होना भी होना नहीं चाहिए, होते हुए दिखना भी चाहिए।
दिखना भी चाहिए। मतलब बेसिकली आपको जानना पड़ेगा कि आपके पॉलिटिकल पार्टीज को कौन, कब, कैसे, कितना चंदा दे रहा है। आज हमने आपको दोनों चीजों के बारे में बताया। सबसे पहले आपने जाना आज कि Congress का जो अकाउंट फ्रोजन फ्रीज किया गया है, क्यों किया गया, कैसे किया गया, उसकी टाइमिंग क्यों सस्पेक्ट है। और कल हमने इलेक्टोरल बॉन्ड पे बात नहीं की थी, उसके बारे में भी आपने थोड़ी सी चर्चा सुनी। मतलब ओवरऑल हम आपको यही बताना चाहते हैं कि एज अ नागरिक, एज अ सिटीजन, डेमोक्रेसी के अंदर आपके पास राइट टू इंफॉर्मेशन होना चाहिए। आपको जानना पड़ेगा कि आपकी पॉलिटिकल पार्टी को कौन, कब, कैसे, कितना चंदा दे रहा है। तेरह तारीख को जब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया उन नामों के बारे में अपने वेबसाइट पे एक आर्टिकल छापेगी या फिर एक कोई भी डॉक्यूमेंट पब्लिश करेगी, उससे पता चलेगा कि आखिर किस पार्टी को किस कंपनी से कितना चंदा मिला है। उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।